इस वीडियो में हम एक्सपेंशन वाल्व के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। एक्सपेंशन वाल्व एसी सिस्टम का एक महत्वपूर्ण पार्ट है। एक्सपेंशन वाल्व चार प्रकार के होते हैं। पहला thermal expansion valve, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक expansion valve, तीसरा फिक्स्ड ऑरिफिस expansion valve. हम thermal expansion valve के बारे में बात करने वाले हैं, जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला एक्सपेंशन वाल्व है। यह दो महत्वपूर्ण काम करता है। पहला, यह refrigerant को फैलाता है और इसके दबाव और तापमान को कम करता है। दूसरा, रिक्वायर्ड अमाउंट में refrigerant को एवापोरेटर में भेजता है। किसी refrigerant को फैलाकर उसका तापमान कैसे कम किया जा सकता है? चलिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। जब हम एयर ब्लो करते हैं, जैसे इस पहली पिक्चर में दिखाया गया है, हम कुछ गर्म हवा को आते हुए महसूस कर सकते हैं। वहीं दूसरी पिक्चर में हवा उड़ाने से हमें कुछ ठंडी हवा आती हुई महसूस हो रही है। जब हम गर्म हवा को कंप्रेस या रिलीज करते हैं तो हवा का तापमान गिर जाएगा। इसी तरह जब हम refrigerant को कंप्रेस करके रिलीज करते हैं तो refrigerant का तापमान कम हो जाता है। जैसे कि हम देखते हैं, जिस रूम में एसी चल रहा हो उस रूम में चार लोगों के आने से उस रूम का तापमान बढ़ जाता है। उस समय एक्सपेंशन वाल्व एवापोरेटर में ज़्यादा से ज़्यादा refrigerant को भेजता है और कमरे को ठंडा करता है। वहीं जब उस रूम में कोई नहीं होता तो एक्सपेंशन वाल्व एवापोरेटर में जाने वाले refrigerant के अमाउंट को कम कर देगा, क्योंकि इस समय खाली रूम को ठंडा रखने की ज़रूरत नहीं होती है। पहले इसके पार्ट्स के बारे में जान लेते हैं। यह thermal expansion valve है। यह इनलेट है जिससे refrigerant एंटर करता है। यह वो आउटलेट है जिससे होकर refrigerant बाहर निकलता है। यह मेन बॉडी है जिसके अंदर एक स्प्रिंग है। इस स्प्रिंग के माध्यम से refrigerant फ्लो कंट्रोल किया जाता है। यह आमतौर पर refrigerant पैसेज को बंद रखता है। यह एक एडजस्टिंग वाल्व है जिसके थ्रू हम स्प्रिंग को मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। यह एक थर्मल बल्ब है जिसके अंदर एक refrigerant होता है। यह लगभग एक एम एम डायमीटर की स्मॉल ट्यूब होती है। इसके अंदर एक diaphragm है। diaphragm का मतलब है यह एक गोल डिस्क शेप में है।
अब देखते हैं कि यह कैसे काम करता है। थर्मल बल्ब इवापोरेटर के आउटलेट से इस तरह जुड़ा होता है। इस थर्मल बल्ब के अंदर एक refrigerant होता है। थर्मल बल्ब में इस्तेमाल होने वाला refrigerant एसी यूनिट में इस्तेमाल होने वाला refrigerant है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एसी यूनिट में R four one zero E refrigerant का इस्तेमाल किया जाता है तो उसी refrigerant का इस्तेमाल थर्मल बल्ब में भी किया जाता है। Refrigerant जो इवापोरेटर में एंटर करता है उसे गर्म करके वेपर में कन्वर्ट किया जाता है और यहीं से बाहर की ओर निकाल दिया जाता है। इवापोरेटर आउटलेट से एक थर्मल बल्ब जुड़ा हुआ है। जब आउटलेट गर्म हो जाता है तो गर्मी को थर्मल बल्ब में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। उस समय थर्मल बल्ब के अंदर लगा refrigerant उबलना शुरू हो जाएगा और वेपर में बदल जाएगा। यह सारा वेपर एक छोटी सी ट्यूब से diaphragm तक एक्सपेंशन वाल्व में आता है और diaphragm को हाई प्रेशर में नीचे की ओर पुश करता है। यह diaphragm expansion valve के अंदर एक स्प्रिंग से जुड़ा हुआ है। इस diaphragm को नीचे की ओर पुश किया जाता है तो यह स्प्रिंग कंप्रेस्ड हो जाता है। अब refrigerant का पाथ इंक्रीज हो जाता है और अधिक refrigerant इवापोरेटर में चला जाता है, इसलिए इवापोरेटर कॉइल भी जल्दी ठंडा हो जाता है। इवापोरेटर कॉइल के ठंडे होने के बाद इसका आउटलेट पार्ट भी ठंडा होने लगता है, तो थर्मल बल्ब के अंदर refrigerant उबलना बंद कर देता है और प्रेशर diaphragm में रिलीज हो जाएगा। अब स्प्रिंग बल के कारण diaphragm ऊपर आ जाएगा और refrigerant का रास्ता बंद हो जाएगा। इसी तरह thermal expansion valve required refrigerant को इवापोरेटर तक भेजता है। Refrigerant जिस पाथ से ट्रैवल करता है वह बहुत छोटा है। यह refrigerant को कंप्रेस और रिलीज करता है। इसलिए जैसा कि हमने पहले ही ऊपर बताया है, refrigerant का प्रेशर और temperature कम हो जाता है और ठंडा refrigerant इवापोरेटर में चला जाता है। और एक बात और कि जब refrigerant के लिए यह पैसेज बंद हो जाता है तो यह पूरी तरह से बंद नहीं होता है, एक छोटा सा गैप होता है जिससे थोड़ी मात्रा में refrigerant बहता रहता है। केवल जब इवापोरेटर का temperature बढ़ता है तो यह गैप बढ़ता है और ज़्यादा से ज़्यादा refrigerant इवापोरेटर में जाता है। अगर आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स ज़रूर पूछें और हम आपके डाउट्स को क्लियर करके आपको पूरी क्लैरिफिकेशन देंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे Zebra Learnings-Hindi चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.